अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. आज मैं आपके साथ में मेथी की एक और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ और यहाँ पर हम कंबाइन करेंगे मेथी को मटर और मलाई के साथ और बनाएँगे मेथी मलाई मटर। तो बहुत ही क्विक सी बनने वाली, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है ये। और इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिए हैं चार टेबल स्पून ऑयल। इसमें हमने दो प्याज डाल देनी है। प्याज मैंने मीडियम साइज़ की इस्तेमाल की है और इसको बहुत ही बारीक चॉप कर लिया है। मैंने इसको चॉप करने के लिए हैंड चॉपर का इस्तेमाल किया है। आप हाथों से भी इसे बहुत बारीक कट कर सकते हैं। और प्याज का कलर लाइट ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। अब यहाँ पर देखें प्याज हल्की सी फ्राई हो चुकी है तो हम इसमें डाल रहे हैं वन टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसको भी हम प्याज के साथ में थोड़ा सा भून लेंगे ताकि जो इसकी कच्ची स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। प्याज पर बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है, इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है वरना ये जल जाएँगे। यहाँ पर हम इसमें ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने डाल दिया है one teaspoon red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर। और इन मसालों को भी हमें हल्का सा भून लेना है। तो यहाँ पर आपने फ्लेम को बिल्कुल लो कर देनी है। लो फ्लेम पर इन मसालों को भूनेंगे क्योंकि इसमें हमने पानी ऐड नहीं किया है तो आपके मसाले जल सकते हैं। बस एक से दो मिनट इन मसालों को भूनने के बाद अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक चॉप कर लिया है और यहाँ पर आप चाहें तो इन टमाटर को ग्राइंड करके भी ऐड कर सकते हैं। टमाटर को भी हमें अच्छी तरह से भूनना है ताकि इसका पानी ड्राई हो जाए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टमाटर और सारे मसाले बहुत अच्छी तरह से भुन चुके हैं। ऑयल अब रिलीज़ होने लगा है तो अब हम इसमें मेथी ऐड करेंगे। एक बंच मेथी का इस्तेमाल किया है मैंने, इनको अच्छी तरह से क्लीन करके, वॉश करके बारीक कट कर लिया है। और अब यहाँ पर हम मेथी को मसालों के साथ में भूनेंगे जब तक कि मेथी जो है वो सॉफ्ट ना हो जाए। अब यहाँ पर देखें मेथी जो है वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और ये मसालों के साथ में अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है। तो इसमें हम एक कप मटर ऐड करेंगे। अच्छा, मटर मैंने फ्रोज़न इस्तेमाल किए हैं इसीलिए मैं उसे अब ऐड कर रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल करते हैं तो मेथी के साथ में ही मटर को भी ऐड कर दें। तो यहाँ पर हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अब हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रख देंगे। पानी वगैरह हमने इसमें ऐड नहीं किया है क्योंकि मेथी का जो पानी रिलीज़ होगा उसमें ये सब्ज़ी अच्छी तरह से पक जाएगी।
यहाँ पर 10 मिनट के बाद मेथी और मटर अच्छी तरह से पक गए हैं और इनमें अगर थोड़ा पानी बचा हुआ हो तो फ्लेम को हाई करके इसको एक से दो मिनट हम भून लेंगे ताकि यह अच्छी तरह से भून जाए और इसका जो पानी है वो खुश्क हो जाए। तो ये आप देख सकते हैं कि मेथी और मटर बहुत अच्छी तरह से भून चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप क्रीम। ये मैंने कुकिंग क्रीम का इस्तेमाल किया है, आप फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। और साथ ही मैंने डाल दिया है हाफ़ टी स्पून गरम मसाला और वन टीस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन ये डालने से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो सारी चीज़ों को एक बार फिर से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए हम इसे फिर से कवर कर देंगे। फ्लेम को आपने यहाँ पर बिल्कुल लो कर देनी है। दो मिनट के बाद जो आपका मेथी मलाई मटर है वो सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। बहुत ही यूनिक सी और बहुत ही क्विकली बनने वाली रेसिपी है ये। आप लोग इसे कभी भी ट्राई कर सकते हैं। और इसके टेस्ट को थोड़ा सा इन्हेंस करने के लिए यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून चाट मसाला और साथ में वन टेबल स्पून बटर। तो अब आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ, नान के साथ सर्व कर सकते हैं। और इसे ज़रूर ट्राई करें और फिर अपना फीडबैक मेरे साथ में ज़रूर शेयर करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आज की रेसिपी को लाइक करना हरगिज़ ना भूलें, दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। आपसे फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।